नमस्कार दोस्तों, मार्च 2023 रिन्यूएबल एनर्जी के फील्ड में क्या अपडेट है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और जैसा कि मेरे पहले वीडियो की तरह ये मेरा सेकंड पार्ट है, फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी मैंने कवर कर रखा है, जो कि मेनली गवर्नमेंट्स का क्या अपडेट रहता है, स्कीम्स और रेगुलेटरी अपडेट्स क्या रहता है, क्या इन्वेस्टमेंट आता है, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। और ये सेकेंड पार्ट है बेसिकली इस पर्टिकुलर मंथ में, मतलब मार्च 2023 की बात कर रहे हैं, तो इस पर्टिकुलर मंथ में कौन से कितने टेंडर आए, किस कौन से जो पुराने टेंडर थे उनकी डेट एक्सटेंड हुई, किस किसका रिवर्स ऑक्शन हुआ, क्या रिन्यूएबल एनर्जी का जनरेशन रहा, कितनी कैपेसिटी लगी, इसके बारे में हम लोग डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो आइए हम डिस्कस करते हैं इस पर्टिकुलर मार्च 2023 में रिन्यूएबल एनर्जी से टेंडरिंग और जनरेशन से रिलेटेड क्या अपडेट रहा। ये बेसिकली जो भी जो डेटा मैं लेता हूँ तो ये बेसिकली चार पांच जो मेन वेबसाइट्स हैं, जैसे कि J M K research analytics, central electricity authority, grid controller of India, grid India जिसको कि हम पहले पोसोको के नाम से जानते थे, ई टी एनर्जी, मॉर्कम इंडिया और भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, उन सबसे कंपाइल करके मैं बनाता हूँ। अब हम बात करते हैं टेंडर्स की बात करते हैं तो टेंडर्स को मैं तीन पार्ट में डिवाइड करता हूँ। जो टेंडर्स निकलते हैं, जो डेवलपर मोड में जो टेंडर्स निकलते हैं, जो ईपीसी मोड में टेंडर्स निकलते हैं, और जो छोटी कैटेगरी में रूफ टॉप स्मॉल कैटेगरी में जो टेंडर्स निकलते हैं, और स्पेशल कैटेगरी के जो टेंडर होते हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। जो मेनली जो टेंडर आया है डेवलपर मोड में, बेसिकली छः टेंडर्स आए थे, जिसकी कि टोटल क्यूमुलेटिव कैपेसिटी 4005 मेगावाट रही है। और डेवलपर मोड का मतलब यहाँ पर ये होता है कि बेसिकली टैरिफ बेस्ड बीडिंग होती है। इसमें जो डेवलपर होते हैं उसमें जो मिनिमम टैरिफ कोट करता है रिवर्स ऑक्शन के थ्रू, उसको विनर घोषित किया जाता है। फिर उसके बाद फर्दर एल और पीपीए का जो एग्रीमेंट होता है। तो इसमें जो SECI solar energy corporation of India ने 2000 मेगावाट का विंड के लिए टेंडर निकाला था, ट्रांच 11, ये पैन इंडिया बेसिस पे है। पैन इंडिया बेसिस का मतलब ये होता है कि इसमें developers are free to set up anywhere in India. बस कंडीशन ये होती है कि जो जो I S T S connected sub station होते हैं वहाँ पर इनको कनेक्ट करना पड़ जाता है, सो दैट कि आई एस टी एस का भी वेवर का बेनिफिट लिया जा सके। अभी वेवर का मतलब ये है कि जून 2025 तक कोई भी अगर सोलर प्रोजेक्ट्स या विंड प्रोजेक्ट्स लगता है तो उसमें जो जो इंटर स्टेट ट्रांसमिशन चार्जेज जो होते हैं उनके लिए 25 साल के लिए वेव्ड ऑफ होगा। तो इसलिए अभी पैन इंडिया बेसिस पर ये प्रोजेक्ट्स की बात हो रही है और इसमें डेवलपर्स जो है वो कहीं भी सेटअप कर सकते हैं। जो दूसरा टेंडर है, राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड ने 1200 मेगावाट का निकाला था solar with energy storage system के लिए, ये पैन इंडिया बेसिस पे था। ये जो थर्ड टेंडर है, गुजरात ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड जी ने 500 मेगावाट का निकाला था विंड के लिए, ये भी पैन इंडिया बेसिस पे है। ये जो फोर्थ टेंडर है, M S E D C L Maharashtra state electricity distribution company limited ने 225 मेगावाट का निकाला है, अंडर कंपोनेंट है of the PM Kusum scheme, और ये महाराष्ट्र के लिए ये बेसिकली जो पीएम कुसुम है, government of India ministry of new and renewable energy का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम है, जिसमें तीन कंपोनेंट है, component A, component B, component C. जो कंपोनेंट ए है वो बेसिकली एक तरह से डेवलपर मोड है, जिसमें कि 500 किलोवाट से 2 मेगावाट तक के हम प्रोजेक्ट लगा सकते हैं, और ये बेसिकली फार्मर्स या जो भी और बहुत सारे जो एसोसिएटेड ग्रुप हैं कि उनके लिए एप्लीकेबल है।
जो नेक्स्ट टेंडर है जो जोधपुर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड, ये बेसिकली राजस्थान का एक डिस्कॉम है, जिसने 60.48 मेगावाट का टेंडर निकाला है। ये भी पीएम कुसुम कंपोनेंट सी के अंतर्गत निकाला है, ये राजस्थान के लिए ही है। और जो सिक्स टेंडर है बेस्कॉम, ये बेसिकली कर्नाटका का डिस्कॉम है, ये ट्वेंटी मेगावाट सोलर के लिए निकाला, ये भी पीएम कुसुम स्कीम के अंतर्गत है और ये कंपोनेंट सी के लिए ही है, ये कर्नाटका के लिए ही है। तो ये जितने सारे जो छः टेंडर है बेसिकली डेवलपर मोड में। और हम नेक्स्ट टेंडर की बात करते हैं ईपीसी मोड। ईपीसी का मोड मतलब होता है कि इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट एंड कंस्ट्रक्शन। ये बेसिकली जो गवर्नमेंट एजेंसीज होती हैं या पब्लिक सेक्टर एजेंसीज होती हैं, अगर उनको प्रोजेक्ट लगाना होता है अपने ओनरशिप मोड में तो वो ईपीसी के थ्रू निकालते हैं, इसके लिए टेंडर्स निकालते हैं। हम इसको ऐसे समझ सकते हैं कि अगर किसी एनटीपीसी को या सेकी को अगर किसी या और भी जो स्टेट गवर्नमेंट की एजेंसी जिनको अगर प्रोजेक्ट सेटअप करवाना है और इसकी ओनरशिप उनके पास ही रहे तो वो ईपीसी के लिए टेंडर निकालते हैं, तो इसीलिए इसको ईपीसी मोड में बोला जाता है। तो आप देख सकते हैं कि इसमें जितनी सारी टेंडर्स टेंडरिंग एजेंसीज हैं ये ईपीसी मोड में गवर्नमेंट की एजेंसीज ही हैं। जो फर्स्ट की हम लोग बात करें तो solar energy corporation of India SECI जो है ये 100 मेगावाट का जो है फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट झारखंड में सेटअप कर रहा है, उसके लिए उसने ईपीसी के लिए टेंडर निकाला ये। जो नेक्स्ट टेंडर है Kerala state electricity board KSEB ने 400 मेगावाट का roof top ground mounted solar project लगाना चाहता है केरला में, उसके लिए टेंडर है ये। जो नेक्स्ट टेंडर है directorate urban administration and development, ये बेसिकली मध्य प्रदेश का डिपार्टमेंट है, ये 60 मेगावाट सोलर प्रोजेक्ट्स लगाना चाहता है तो इसके लिए टेंडर निकला है ये। जो फोर्थ टेंडर है Himachal Pradesh power corporation limited HPPCL ने आ, दो टेंडर निकाला है थर्टी टू मेगावाट के लिए और टेन मेगावाट्स के लिए, ये सोलर के लिए, ये हिमाचल प्रदेश के लिए ये। जो नेक्स्ट टेंडर है West Bengal power development corporation limited, ये basically floating solar power project develop करना चाहता है, लगाना चाहता है वेस्ट बंगाल में, उसके लिए 22.5 मेगावाट का टेंडर निकला है। फिर जो उसके बाद नेक्स्ट टेंडर है कोल India लिमिटेड सीआईएल जो है 20 मेगावाट सोलर जो है झारखंड में लगाना चाहता है तो उसके लिए टेंडर है। तो मेनली ये छः टेंडर निकले हैं ईपीसी मोड के लिए। अब हम आते हैं रूफ टॉप और स्मॉल कैटेगरी के जो टेंडर्स होते हैं उसमें कौन कौन से, तो इसमें मेनली छः टेंडर्स आए हैं, जिसमें कि तेलंगाना निकाला, Telangana state renewable energy development corporation limited, ये बेसिकली तेलंगाना की स्टेट रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसीज है, उसने 50 मेगावाट का रूफ टॉप के लिए टेंडर्स निकाला है। उसके बाद वेस्ट सेंट्रल रेलवे ने 12.5 मेगावाट रूफ टॉप के लिए निकाला राजस्थान मध्य प्रदेश के लिए, और वेस्ट सेंट्रल रेलवे ने 12 मेगावाट का निकाला है रूफ टॉप सोलर के लिए राजस्थान के लिए। उसके बाद है Karnataka renewable energy development agency KREDL जिसको बोलते हैं, ये भी बेसिकली स्टेट की रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसीज है, ये टेन मेगावाट सोलर के लिए निकाला है टेंडर, ये कंपोनेंट सी के अंतर्गत है, ये कर्नाटका के निकाला है। ये इसको डेवलपर मोड में रखा जा सकता है बट छोटी कैपेसिटी इसलिए यहाँ पर इसको मैंने रखा है, यहाँ पर स्मॉल स्केल वाली कैटेगरी में रखा है। उसके बाद जो नेक्स्ट टेंडर है UREDA, Orissa renewable energy development agency ten megawatt के लिए सोलर के लिए निकाला है। उसके बाद ये महाराष्ट्र के लिए ये मेडा, ये भी महाराष्ट्र की रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसीज है, महाराष्ट्र एनर्जी डेवलपमेंट एजेंसी, उसने 10 मेगावाट रूफ टॉप सोलर के लिए निकाला है। तो बेसिकली जो रूफ टॉप और स्मॉल कैटेगरी स्टेट कैटेगरी में ये छः टेंडर आए हैं। उसके बाद हम स्पेशल टेंडर की बात करते हैं। तो स्पेशल टेंडर में बेसिकली जो ओ एंड एम या जो मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड टेंडर उसकी हम बात करते हैं। तो Bharat heavy electricals limited B H L ने 100 मेगावाट सोलर ओ एंड एम के लिए, जिसमें गुजरात में उसका प्रोजेक्ट उसके लिए टेंडर निकाला है। तो ये टेंडर्स की बात हो गई। अब हम बात करते हैं जो पुराने टेंडर्स पहले के ऑलरेडी निकले हुए हैं और जिनकी बिड सबमिशन की डेट बेसिकली मार्च में थी, उसको एक्सटेंड करके अप्रैल में कर दिया गया या जिनका फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल था उसको और एक्सटेंड कर दिया गया ये। तो इसमें बहुत सारे टेंडर हैं, जिसमें फर्स्ट टेंडर हम बात करते हैं अदानी की। अदानी ने 1500 मेगावाट का RTC power from RE projects round the clock renewable energy बोलते हैं इसको, ये पैन इंडिया बेसिस पर निकाला था और ये टेंडर निकला था दिसंबर 2022 में, जिसकी जो बिड सबमिशन की डेट थी वो बेसिकली मार्च में थी, जिसको अब एक्सटेंड करके फिफ्थ अप्रैल 2023 करिए। आज के डेट में जो वीडियो बना रहा हूँ ये भी डेट निकल चुकी है। उसके बाद जो नेक्स्ट टेंडर है R U V N L Rajasthan Urja Vikas Nigam limited ने फिफ्टीन हंड्रेड मेगावाट का wind solar hybrid project with storage के लिए निकाला था पैन इंडिया बेसिस पर और ये जनवरी 2023 में टेंडर आया था, जिसकी भी डेट एक्सटेंड करके टेंथ अप्रैल 2023 कर दी गई है। उसका जो नेक्स्ट टेंडर है solar energy corporation of India SECI का था, twelve hundred megawatt wind wind के लिए निकाला था, ट्रांच 14, ये पैन इंडिया बेसिस पर था, ये फरवरी 2023 में निकाला गया था, जिसकी डेट एक्सटेंड करके सेवनटीन अप्रैल 2023 कर दी गई है। उसका जो नेक्स्ट टेंडर है मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम निगम लिमिटेड ने ये 1110 मेगावाट का solar PM Kusum component C के अंतर्गत निकाला है। बेसिकली कंपोनेंट सी जो मैंने बताया कि पीएम कुसुम एमएनआरई की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम है जिसमें तीन कंपोनेंट है। तो जो कंपोनेंट सी है बेसिकली दो पार्ट है उसमें, जो ग्रिड कनेक्टेड सोलर पंप है, जो कंपोनेंट सी में जितनी एमएनआरई की कैपेसिटी है उसका 50 परसेंट इंडिविजुअल जो ग्रिड कनेक्टेड पंप है उसको सोलाइज करने के लिए रखा गया है। जो बैलेंस 50 परसेंट का कैपेसिटी है फीडर लेवल सोलाइजेशन हो रहा है, तो फीडर लेवल सोलाइजेशन के लिए उसमें डिस्कॉम्स टेंडर निकाल रहा है। तो ये फीडर लेवल सोलाइजेशन के लिए कंपोनेंट सी के अंतर्गत टेंडर निकाला गया है, जनवरी में निकाला गया था, जिसकी डेट एक्सटेंड करके टेंथ अप्रैल 2023 कर दी गई है। उसके बाद फिर next tender R U N L का, ये राजस्थान ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड ने वन थाउजेंड मेगावाट का टेंडर निकाला, जनवरी में निकाला था, इसकी भी डेट एक्सटेंड करके सिक्स अप्रैल 2023 कर दी गई थी। उसके बाद अब एनटीपीसी की बात करते हैं, एनटीपीसी ने 310 मेगावाट का सोलर वेस्ट बंगाल के लिए निकाला था, फरवरी में ही निकाला था, जिसकी डेट एक्सटेंड करके twenty first April twenty twenty three कर दी गई है। गुजरात ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड का सारे टेंडर है, बेसिकली चार मेजर टेंडर है। 700 मेगावाट का सोलर के लिए निकाला था, 600 megawatt solar, 500 megawatt with 1000 megawatt और बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम, ये बेसिकली बेस के लिए टेंडर था। उसके बाद 500 megawatt renewable energy with battery energy storage system, not battery energy energy storage system, ये जून 2022 में निकाला था। अब अपडेट इसमें देख सकते हैं, फेज 11 के लिए जो टेंडर निकला था twenty first April twenty twenty three कर दी गई है। उसके बाद फेज 17 जो कि सितंबर 2022 में निकला था, इसका भी डेट एक्सटेंड करके थर्ड अप्रैल 2023 कर दी गई है। अगस्त 2022 में एनर्जी स्टोरेज सिस्टम के लिए निकला था, बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम के लिए, इसकी भी डेट एक्सटेंड करके एटीन अप्रैल 2023 कर दी गई है। उसके बाद Renewable energy with storage capacity के साथ जो टेंडर निकला था जून 2022 में निकला था, पुराना टेंडर है, इसकी डेट एक्सटेंड करके एटीन अप्रैल 2023 कर दी गई है। तो ये जो डिटेल है डेट एक्सटेंशन की हो गई है। अब हम बात करते हैं इस पर्टिकुलर मंथ में, तो मार्च 2023 में कौन से टेंडर्स का रिवर्स ऑक्शन हुआ। तो इसमें सोलर विंड या हाइब्रिड का कोई ऐसा टेंडर तो नहीं हुआ। एक पंप हाइड्रो स्टोरेज जिसको कि कर्नाटका की जो एजेंसी है, government agency power company power company of Karnataka limited ने इशू किया था tender, 1000 megawatt pump hydro storage के निकला था, ये फरवरी 2023 में इशू किया गया था। इसका रिवर्स ऑक्शन हो गया है और जिसमें विनर्स निकल के आए हैं, जो विनर है इसमें ग्रीन को और जे एस डब्ल्यू एनर्जी है। जो ग्रीन को ने 700 मेगावाट का कोट किया है, जिसकी जो इसने कोट किया है जो लोवेस्ट कोट था ये 1.476 करोड़ पर मेगावाट पर ईयर के लिए, और जे एस डब्ल्यू एनर्जी ने 1.475 करोड़ पर मेगावाट पर ईयर के लिए ये। तो बेसिकली डेवलपर मोड में है ये, ये चार्ज करेंगे और ये कैपेसिटी लगाएंगे पंप स्टोरेज के लिए। अब हम बात करते हैं इस पर्टिकुलर मंथ में, मार्च में एक्चुअली मार्च में जो जो डेटा भी हम आज के जो वीडियो बना रहे हैं तो मार्च का डेटा अपडेट नहीं हो पाता, थोड़ा सा डिले होता है, बाद में अपडेट होता है। तो जनरली वन मंथ पुराना ही हम लोग डेटा जो कमीशन कैपेसिटी होती है उसी को अपडेट करते हैं। तो इसलिए फरवरी 2023 में रिन्यूएबल एनर्जी में कितनी कैपेसिटी लगी, तो यहाँ पर जब हम रिन्यूएबल एनर्जी की जो बात करते हैं तो इसमें एक्सक्लूडिंग लार्ज हाइड्रो है, वैसे भी लार्ज हाइड्रो में भी कैपेसिटी लगी नहीं है कुछ भी, फिर भी हम बात कर रहे हैं यहाँ पर जो एक्सक्लूडिंग लार्ज हाइड्रो, तो सोलर तो सब जो टोटल कैपेसिटी लगी है रिन्यूएबल एनर्जी में वो है 563.54 मेगावाट। इसको हम लोग बाइफर्केट करें तो मैक्सिमम कैपेसिटी सोलर में आई है जिसमें कि 486 मेगावाट है, wind 32 megawatt, bio power 7.7 megawatt, waste to energy 33.34 megawatt, small hydro 3.45 megawatt, जो जो कि मिला करके total cumulative capacity 563.54 megawatt हो जाती है। अब हम बात करते हैं all India install capacity total कितनी हो गई है। तो टोटल अगर ऑल इंडिया कैपेसिटी की हम लोग बात करें तो आज की डेट में 412.21 गीगावाट हो गई है। ये जो फिगर है twenty eighth February twenty twenty three का हो गई है, जिसमें कि अगर हम लोग बात करें तो जो मैक्सिमम कैपेसिटी अभी आज के डेट में कोल के पास ही है, दो सौ ग्यारह टू वन वन दो सौ ग्यारह गीगावाट है फिफ्टी वन पॉइंट टू परसेंट के साथ। उसके बाद हम बात करते हैं रिन्यूएबल एनर्जी की। यहाँ पर जो रिन्यूएबल एनर्जी जो लिखा गया है आर ई कैपेसिटी, ये एक्सक्लूडिंग लार्ज हाइड्रो है, ये है 122 गीगावाट है जो कि 29.62 परसेंट हो जाता है। अगर हाइड्रो इंक्लूड कर लेते हैं तो हाइड्रो की कैपेसिटी है 46.85 गीगावाट, जो कि अगर हाइड्रो और रिन्यूएबल एनर्जी की बात करें तो 29.6 प्लस 11.6 मतलब thirty forty one point forty one more than forty one percent capacity हो जाती है। उसका जो न्यूक्लियर की कैपेसिटी है सिक्स पॉइंट सेवन गीगावाट है जो कि 1.64 परसेंट है। डीजल जो कैपेसिटी है 0.59 गीगावाट है जो कि 0.14 परसेंट है, और गैस बेस्ड जो प्लांट है 24.82 गीगावाट है जो कि 6.02 परसेंट है ये। और अगर हम रिन्यूएबल एनर्जी को भी ब्रेकअप अगर डिवाइड कर देते हैं तो आप देख सकते हैं रिन्यूएबल एनर्जी की जो कैपेसिटी है, टोटल जो capacity install capacity renewable energy जिसमें एक्सक्लूडिंग लार्ज हाइड्रो बात करते हैं, मैक्सिमम कैपेसिटी जो सोलर की है 64.38 गीगावाट है जो कि टोटल Install capacity all India install capacity का 15.62 परसेंट है। उसके बाद हम सेकंड नंबर पर विंड आता है 42 42 गीगावाट है, जो कि टोटल इंस्टॉल कैपेसिटी का 10.19 परसेंट है। उसके बाद आता है स्मॉल हाइड्रो 4.94 गीगावाट है, जो कि टोटल इंस्टॉल कैपेसिटी का 1.2 परसेंट है। उसके बाद biomass plus waste to energy जो है 10.77 गीगावाट है, जो कि टोटल इंस्टॉल कैपेसिटी का 2.61 परसेंट है। तो ये इंस्टॉल कैपेसिटी की बात हो गई। अब इंस्टॉल कैपेसिटी के करस्पॉन्डिंग कितनी जनरेशन होती है उसके बारे में हम देख लेते हैं। ये है टोटल क्यूमुलेटिव एनर्जी जनरेशन। तो जो टोटल क्यूमुलेटिव एनर्जी जनरेशन है बेसिकली ये अप्रैल से फरवरी तक का डेटा है, जो कि 1487 बिलियन यूनिट जनरेट हुई है। अगर हम लोग इसको परसेंटेज के टर्म्स में बात करें 1487 बिलियन यूनिट को बाइफर्केट करें तो जो मैक्सिमम जो जो भी कैपेसिटी जिससे जनरेशन मिली है वो है थर्मल। थर्मल जो है कंट्रीब्यूट कर रहा है 73.83 परसेंट, जिसमें कि थर्मल में आपका coal plus gas plus diesel है, मेनली इसमें कोल बेस्ड पावर प्लांट है। उसके बाद सेकंड नंबर पे आता है आपका रिन्यूएबल, जिसमें कि 12.53 परसेंट है, जिसमें कि लार्ज हाइड्रो इंक्लूड नहीं है, इसमें सोलर, मेनली सोलर, विंड और बायोमास है। उसके बाद आता है हाइड्रो, हाइड्रो है टेन पॉइंट थ्री एट परसेंट है। फिर न्यूक्लियर का जो शेयर है टू पॉइंट एट परसेंट। ये मैं जनरेशन के शेयर की बात कर रहा हूँ, जो टोटल जनरेशन हुई है उस जनरेशन में मैक्सिमम शेयर जो है थर्मल का है सेवेंटी थ्री परसेंट, रिन्यूएबल का है twelve point five three percent. Renewable का अगर ब्रेकअप करते हैं तो उसमें सोलर मैक्सिमम है, जिसमें कि टोटल जनरेशन का सिक्स पॉइंट वन परसेंट सोलर से आ रहा है, विंड का four point five five percent आ रहा है, और उसके बाद बायोमास और बगास और वेस्ट टू एनर्जी जो है वो आ, आ, उसका आ रहा है फोर पॉइंट नाइन परसेंट आ रहा है, और स्मॉल हाइड्रो जो है ten point five nine billion unit के साथ इसमें zero point seven one percent का शेयर कर रहा है, और न्यूक्लियर जो है आपका two point one eight percent share कर रहा है। तो अभी देख सकते हैं थर्मल मैक्सिमम है, उसके बाद लार्ज हाइड्रो है टेन पॉइंट थ्री परसेंट, उसके बाद सोलर है, फिर उसके बाद नेक्स्ट विंड है। अब हम बात करते हैं annual all India monthly energy generation, मतलब पर्टिकुलर फरवरी 2023 में जनरेशन का क्या ट्रेंड रहा और मैक्सिमम कैपेसिटी कहाँ से आई है, तो आप उसमें देख सकते हैं। तो जो जो टोटल फरवरी में जनरेशन हुई है उसका जो फिगर है 126.9 बिलियन यूनिट, और इसको हम लोग बाइफर्केट करें तो इसमें जो थर्मल से जो जनरेशन हुई है वो है 99.37 बिलियन यूनिट, जो कि टोटल जनरेशन का 78.1 परसेंट वन वन सेवन परसेंट है। उसके बाद आता है रिन्यूएबल का टोटल 15.6 बिलियन यूनिट है, जो कि 12.27 परसेंट है। और रिन्यूएबल का अगर ब्रेकअप करते हैं तो इसमें सोलर का 9.56 बिलियन यूनिट है, जो कि 7.52 परसेंट है टोटल जनरेशन का। विंड का 3.13 बिलियन यूनिट है, 2.46 परसेंटेज है। उसके बाद हम लार्ज हाइड्रो की बात करें तो large hydro 8.36 billion unit है, जो कि टोटल जनरेशन का 6.58 परसेंट है। न्यूक्लियर का जो शेयर है 3.77 बिलियन यूनिट है, जो कि टोटल जनरेशन का 2.97 परसेंट है। ये हम पर्टिकुलर मंथ की बात करते हैं, फरवरी की, कंफ्यूज नहीं होना है। उससे जो हम लोग बात करते हैं क्यूमुलेटिव फिगर की बात करते हैं, जो कि अप्रैल से फरवरी तक का था, ये केवल फरवरी का है ये।
अब ये ओवरऑल इंडियन पावर सेक्टर का परफॉर्मेंस रहा जनवरी फरवरी 2023 में। तो अगर हम कन्वेंशनल कैपेसिटी की बात करते हैं, कन्वेंशनल कैपेसिटी में मेनली कौन कौन से आते हैं, थर्मल आ गया, जो लार्ज हाइड्रो आ गया, न्यूक्लियर आ गया, इसकी हम बात करते हैं। तो कन्वेंशनल कैपेसिटी में कोई भी कैपेसिटी नहीं लगी है, जो भी कैपेसिटी लगी है फरवरी में केवल रिन्यूएबल एनर्जी के फील्ड में ही लगी है, जिसमें कि रिन्यूएबल एनर्जी में टोटल कैपेसिटी जो लगी है five sixty three point five four megawatt लगी है। उसका ट्रांसमिशन लाइन जो एडिशन हुआ है, जो नया ट्रांसमिशन लाइन वो three one two four circuit kilometre. Transformation capacity जो एडिशन हुई है इस फरवरी में वो है two seven seven zero M V A. Conventional generation जो हुआ है टोटल वो है one one five point five two billion unit. अगर रिन्यूएबल एनर्जी जनरेशन की बात करें तो fifteen point six billion unit generate हुआ है। जो पीक डिमांड जो फरवरी में मेट किए हैं वो है two zero nine seven, two zero nine point seven seven gigawatt और जो एनर्जी सप्लाइड की है one one eight point five six billion unit और ऑल इंडिया जो पीएलएफ रहा है वो है sixty eight point eight eight percent. तो ये basically total overall power sector का परफॉर्मेंस रहा है ये। अब हम बात करते हैं रिन्यूएबल एनर्जी जनरेशन का, जिसमें कि मैंने लार्ज हाइड्रो का इंक्लूड अभी नहीं किया है और ये फरवरी का फिगर है ये, और ये फरवरी का फिगर हम लोग लास्ट ईयर के फरवरी से कंपेयर किए हैं, तो उससे बेसिकली हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि जो पिछली बार फरवरी 2022 में जो फिगर था और अभी में क्या इंक्रीमेंटल हुआ है, क्या कैपेसिटी। तो अगर टोटल जो ओवरऑल आरई जनरेशन की बात करें एक्सक्लूडिंग लार्ज हाइड्रो, तो टोटल जो फरवरी 2022 में जो था उससे टोटल 17.02 परसेंट हमारी जो है जनरेशन बढ़ी है, जिसमें कि मेनली सोलर की वजह से बढ़ा हुआ है, क्योंकि सोलर की कैपेसिटी एक साल में ऐड हुई है, जिसकी वजह से सोलर जनरेशन बढ़ी है। तो सोलर पावर जनरेशन जो है इंक्रीज बाई 31.32 परसेंट। विंड में बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं हुए क्योंकि विंड की कैपेसिटी बहुत खास नहीं लगी है, इसलिए विंड की जो जनरेशन है zero point six two percent ही इंक्रीज हुई है। बायोमास की कैपेसिटी जो इंक्रीज हुई है जनरेशन में वो five point five one percent और बायोमास बागास पावर का three point one four percent, waste energy बल्कि डिक्रीज कर गया और स्मॉल हाइड्रो भी डिक्रीज कर गया one point two percent nominal है ये। ये RE generation in month of February twenty two, अभी तो हम लोग इसमें ओवरऑल बात करते हैं जिसमें कि आरई जनरेशन की बात की थी। अब केवल आरई जनरेशन, तो टोटल जो आरई जनरेशन हुई है फरवरी में जो है वो है fifteen thousand five hundred ninety nine million unit. अगर इसको हम लोग ब्रेकअप करते हैं तो मेनली जो इसमें जो जनरेशन आई है वो सोलर से आई है, जो कि टोटल आरई जनरेशन, मैं बार फिर बोल रहा हूँ एक्सक्लूडिंग लार्ज हाइड्रो, तो जो टोटल जनरेशन हुई है fifteen thousand five hundred ninety nine million unit, उसका जो है sixty one point two six percent solar से जनरेट हुआ है और सोलर से जो जनरेट हुई है वह वो है nine thousand five hundred fifty five million unit. उसके बाद सेकंड नंबर पे आता है विंड, जो कि टोटल जनरेशन जो आरई जनरेशन का है जो है three one two six million unit wind से हुआ है, जो कि टोटल जनरेशन के twenty point zero five percent है। आ, उसके बाद फिर आते हैं बगास पे, one eight six, one eight six two million unit generate हुआ है, जो कि eleven point nine four percent है। उसके बाद स्मॉल हाइड्रो जो है फाइव सिक्सटी मिलियन यूनिट हुआ है, थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट, और biomass two ninety million unit generate हुआ है, जो कि टोटल वन पॉइंट एट सिक्स बनता है आरई जनरेशन का। तो इसमें इसमें मेनली जो है सोलर से हुआ है ये। अब हम क्यूमुलेटिव की बात करते हैं। क्यूमुलेटिव आरई जनरेशन का मतलब ये है कि अप्रैल से लेकर के फरवरी तक का जो फिगर है, तो अप्रैल से जो जनवरी, अप्रैल से लेकर के जो फरवरी तक का जो क्यूमुलेटिव आरई जनरेशन हुआ है वो है आपका हुआ है one lakh eighty six thousand three hundred eighty seven million unit और one lakh One lakh eighty six thousand three hundred eighty seven million units का जो जनरेशन हुआ मेनली किससे हुआ है? सोलर से हुआ है, जो कि 50 परसेंट के आसपास फिगर रही है। तो सोलर का जो टोटल जनरेशन हुआ है क्यूमुलेटिव अप्रैल से लेकर के फरवरी 23 तक का जो टोटल क्यूमुलेटिव फिगर है सोलर का हुआ है ninety one thousand seven hundred seventy million unit, जो कि टोटल जनरेशन का जो है forty nine point two percent, around fifty percent के आसपास है। फिर उसके बाद विंड का फिगर है sixty seven thousand six hundred seventy three million unit, जो कि टोटल आर जनरेशन का thirty six point three one percent है। उसके बाद स्मॉल हाइड्रो है ten thousand five hundred ninety two million unit, जो कि टोटल जनरेशन का five point six eight percent है। बायोमास जो है two eight seven three million unit, जो कि one point five four percent है। और बगास जो है eleven thousand one hundred eighty million unit, जो कि टोटल जनरेशन का सिक्स पॉइंट फाइव अदर्स है twenty three hundred million unit, जो कि one point two three percent है। तो ये बेसिकली क्यूमुलेटिव आर जनरेशन है इन twenty twenty two twenty three, जो कि अप्रैल से लेकर के फरवरी तक का क्यूमुलेटिव फिगर है ये। और एक जस्ट एक समराइजेशन है, समरी है ये बेसिकली। आप देख सकते हैं कि जनवरी फरवरी 23 में जो टोटल जनरेशन हुई, अभी बात की हम लोग आरई में 15,599 मिलियन यूनिट। अगर हम लोग जनवरी से कंपेयर करते हैं तो ये जनवरी से कैपेसिटी जो है, जो है फिगर ये डिक्रीज कर गई 12.04%। और अगर पिछले साल के फरवरी से कंपेयर करते हैं तो 17.02% बढ़ गई है। जो फरवरी दो हज़ार बाईस में जो फिगर था वो था thirteen thousand three hundred thirty million unit, जो कि इस बार जो फिगर है फरवरी में fifteen thousand five hundred ninety nine million unit. Hope दोस्तों ये जो कंपाइलेशन है आर ई जनरेशन है ना, आर इंस्टॉल कैपेसिटी, टेंडरिंग से रिलेटेड, और ये जो फिगर है मार्च का और कुछ जनरेशन और जो इंस्टॉल कैपेसिटी फरवरी का फिगर है। तो होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। फिर आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।